You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। यहाँ हम एपिसोड नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि एक न्यू एनिमेशन है। मेरे सब्सक्राइबर ने कहा था इसे Explain करने के लिए। इस एनिमेशन का जो नाम है वो Seton Academy होने वाला है। आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। अगर आपको इस एनिमेशन का नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो इसके लिए आपको फोर्टी कमेंट करने पड़ेंगे। अगर आप लोग सभी मिलकर फोर्टी कमेंट करवा देते हैं और वन के व्यू करवा देते हैं तो इसका नेक्स्ट एपिसोड मैं जल्द ही लेकर आऊँगा। अगर नहीं करवा पाते हैं तो मैं इस एपिसोड को यहीं स्टॉप कर दूंगा। चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए इस एपिसोड को हम स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर एंट्रेंस सेरेमनी होने वाली है स्कूल की, जहाँ पर सभी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट जो होते हैं यहीं पर बाहर ग्राउंड के अंदर खड़े होते हैं। एनिमेशन के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि बहुत सारे जो जानवर होते हैं यानी एनिमल्स होते हैं वो यहाँ पर इस स्कूल के अंदर पढ़ते हैं। और क्योंकि ऐसा इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि ये लोग जो है एक दूसरे को जानने का ट्राई करते हैं। हम देखते हैं यहीं बाहर ग्राउंड में सभी लोग इकट्ठा होते हैं। इस स्कूल के अंदर यही एक लड़का है जो कि एक इंसान है। हम देखते हैं कि जब ये बाहर ग्राउंड में खड़ा होता है तो बहुत सारे जानवर के बच्चे यहाँ पर एक दूसरे को मार रहे होते हैं। तभी एक पाइनएप्पल इसके मुंह पर आके लगता है। फिर ये जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और ये पाइनएप्पल दोबारा फेंक देता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर एक क्यूट सी लड़की होती है, पाइनएप्पल उसके फेस पे लग जाता है। अब हम देखते हैं कि ये लड़की जो है नीचे बेहोश हो जाती है। फिर थोड़ी देर बाद उठती है और देखती है कि ये क्या है, तो उसे समझ में आता है कि ये तो एक पाइनएप्पल है। वो सभी तरफ देखती है और उस लड़के को पहचान लेती है। अब इसके बाद ये जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और सीधा उस लड़के की तरफ छलांग लगा देती है और जंप करते हुए उसकी तरफ जा रही होती है। तभी हम देखते हैं कि वो लड़का साइड में हट जाता है और ये लड़की जो है सीधा जाकर इसका सर जो है सीधा जाकर यहाँ पर लग जाता है इस टब के आगे। इसके अंदर एक मछली होती है। तभी हम देखते हैं कि इन सभी जो स्टूडेंट होते हैं उनका एक टीचर आ जाता है। ये टीचर जो है दिखने में बहुत भयानक है क्योंकि ये एक ड्रैगन है। ये ड्रैगन जो टीचर होता है वो कहता है कि सभी लोग लाइन में लग जाओ, तो सभी के सभी बच्चे जो होते हैं लाइन में लग जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि टीचर कहता है कि हमारे हेडमास्टर तुम सबसे बात करेंगे अभी। फिर हम देखते हैं उनका हेडमास्टर कोई और नहीं, ये मछली होती है जो उस टब में होती है। जैसे ही वो बोलना स्टार्ट करता है वो टब टूट जाता है, क्योंकि आपने थोड़ी देर पहले ही देखा था कि वो लड़की का सर उसमें लगा हुआ था। फिर वो जो है बाहर आ जाता है और पानी पानी चिल्लाने लग जाता है। वो लड़की के सीधा मुंह पर जाके चिपक जाता है। लड़की घबरा जाती है, उसको दांत में पकड़ कर घुमाने लग जाती है।
वो कहता है कि मैंने तो तुमसे सिर्फ पानी मांगा था, तुम ये सब क्या कर रही हो। हेडमास्टर कहता है कि मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। हम देखते हैं कि वो लड़का जो है वो कहता है पता नहीं किन जानवरों के बीच में आ गया हूँ मैं। हम देखते हैं कि अब जो है क्लास लगना स्टार्ट हो जाता है। क्लास के अंदर वो लड़का चला जाता है और हमें बताया जाता है कि पहले ज़माने में बहुत सारे एनिमल्स और इंसानों के बीच में लड़ाई हुई थी, इसीलिए इंसानों ने और जानवरों ने मिलकर दोनों ने दोस्ती कर लिया था और अपनी जो परंपरा है उसको शेयर करने का ट्राई करने लग गए थे। तभी जाकर ये Seton Academy बनाई गई थी और यहीं पर ये लोग सभी लोग पढ़ते हैं। अब जो है ब्रेक टाइम हो जाता है और सभी लोग चिल्लाना शुरू कर देते हैं। जो हमने स्टार्टिंग में लड़का देखा था उसका तो दिमाग ही खराब हो जाता है। वो कहता है कि अरे यार तुम लोग चुप हो जाओ या चुप होते हो कि नहीं होते हो। वो जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और इसका नाम हमें बताया जाता है कि माजमा जिन होता है। वो यहाँ पर फर्स्ट ईयर के अंदर आया है इस एकेडमी के अंदर। जो यहाँ जिन होता है उसे बिल्कुल भी कोई भी एनिमल पसंद नहीं है, इसीलिए वो उनसे नफरत करता है। हम देखते हैं कि वो खाना खाने के लिए कैंटीन में जाता है। कैंटीन में जो है बहुत सारे जानवर होते हैं जहाँ पर उसे जगह तो नहीं मिलती है। जब वो खाना खाने के लिए जाता है कि मेन्यू में क्या है, तो मेन्यू में क्या होता है, पानी होता है, पत्ते होते हैं और कच्ची मछली होती है और कच्चा मीट होता है। अब ये तो इंसान है, ये कच्चा तो खा नहीं सकता, फिर भी और कोई चारा नहीं होता है क्योंकि ये खाना लेके आया नहीं होता है। तो वो जो है कहता है कि थोड़ा सा मीट दे दो, जिसको थोड़ा सा कुक कर देना और उस पर थोड़ा सा नमक डाल के मुझे दे दो। जो देने वाला होता है वो कौन होता है, वो तो हम देखते हैं कि यहाँ पर एक जो है ये मंकी होता है जो कि गोरिल्ला है। अब हम देखते हैं कि ये जो गोरिल्ला होता है वो कहता है कि मैं कुक नहीं करूँगा, मैं ऐसे ही दे दूंगा, और वो ऐसे ही दे देता है। अब बेचारे जिनके पास जो है अब नेक्स्ट प्रॉब्लम आ जाती है। अब उसे जो है जगह ढूंढना होता है कि वो कहाँ बैठे। तो वो जो देखता है कि पीछे कोने में एक जगह खाली है, तो वो चुपचाप जाकर वहीं बैठ जाता है। बट उसे नहीं पता है कि सामने कौन है। सामने वही लड़की होती है जो सेरेमनी में उसे मिली थी। वो जो है बहुत गुस्से से उसको देख रही होती है क्योंकि जो जिन है उसने मार दिया था इसके मुंह पे पाइनएप्पल, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारा जिन है वो सोचता है कि इसे शांत कैसे किया जाए। वो उसकी आंखों में देख रही होती है तो इसे पता होता है कि जानवरों के आंखों में नहीं देखना चाहिए, नहीं तो गुस्सा हो जाएंगे। आंख साइड में कर लेता है और ये लड़की शांत हो जाती है। उसके बाद हम देखते हैं कि जिन जो है उसे खाने के लिए एक जो है मीट का टुकड़ा उसे दे देता है। अब वो जो है उसके मुंह से <laughs> पानी निकलने लग जाता है और वो जो है उसे खाना स्टार्ट कर देती है। उसे जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आता है और पसंद आता भी क्यों नहीं, क्योंकि ये वुल्फ होती है। फिर ये जो लड़की होती है वो कहती है कि क्या तुम मेरे ग्रुप के अंदर ज्वाइन हो सकते हो, मैं जो हूँ अपने ग्रुप की बॉस हूँ और मेरा नाम जो है रनाका है।
और तुम चाहो तो तुम भी हमारे ग्रुप में आ सकते हो और मुझे फॉलो कर सकते हो। बट हम देखते हैं कि जिन जो होता है रानाका की बात को बिल्कुल भी इग्नोर कर देता है, सुनता नहीं। फिर यहाँ पे जो रनका होती है वो कहती है कि तुम मेरी बात को सुन क्यों नहीं रहे हो। जिन जो होता है अपनी हड्डी को दूर भगा देता है और यहाँ पर रनका उसका पीछा करने लग जाती है, उसे पकड़ने चली जाती है। तभी यहाँ पर एक जो है क्यूट सी लड़की यहाँ पर आती है, कहती है तुमने खाना खा लिया क्या? इसका नाम जो है हिनोमो हिटोमी है। और ये जो है वो कहती है कि तुमने खाना खा लिया, तो वो कहता है कि नहीं मैंने नहीं खाया है, तुम आके मेरे साथ बैठकर खाना खा सकती हो। क्योंकि जिन जो होता है इस क्यूट लड़की को देखकर बहुत ही ज़्यादा शर्मा रहा होता है, वो सोचता है कि मैं इसी से दोस्ती कर लूँगा। बट यहाँ देखते हैं कि जो हिनो होती है वो जो है कहती है कि यहाँ पर कोई भी इंसान नहीं था, एक तुम ही थे, तो मैं बहुत ज़्यादा अकेला फील कर रही थी इसीलिए आ गई हूँ। जिन बहुत ज़्यादा खुश होता है। फिर हम देखते हैं कि हिनो जो होती है वो यहाँ पर खाना लाई होती है घर से, वो खुद कुक करके लाई होती है और इसे जो है कुक किया हुआ खाना तो यहाँ मिलता ही नहीं है लंच में। हम देखते हैं कि वो दोनों जो है बड़ी प्यार से बातें करना स्टार्ट कर देते हैं और तभी वो जो है लड़की <laughs> आ जाती है। यहाँ पर वो कहती है रेना का कि ये जो है स्ट्रेंज औरत कौन है और ये कहाँ से आ गई है, क्या फ्रेंड है तुम्हारी जिन? फिर वो जो है सीधा जाती है हिनो के पास और कहती है कि अगर तुम्हें ये मेल चाहिए तो तुम्हें मुझसे फ़ाइट करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर जो जिन है उठता है और कहता है मैं कोई मेल नहीं हूँ, मेरा नाम जो है माजामा जिन है और तुम जो हो इससे ऐसे बिहेव क्यों कर रही हो और यहाँ से तुम क्या कर रही हो, तुम्हें पता नहीं है कि मैं जो हूँ इससे बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर वो बहुत तेज़ गुस्सा हो जाती है तो वो लड़की भाग जाती है। वो कहती है यहाँ पर रेनेका कि मैं जीत गई हूँ, देखा ना तुमने। अब जिन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है तो रेनेका का मुंह पकड़ के दबा देता है, कहता है कि डम कहीं की, तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हें कैसे बात करनी चाहिए उससे। वो कहती है मैं पहले से ही बॉस हूँ तो तुम मुझे जो है ऐसे बात मत करो, तुम जो हो मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हो मेरे ग्रुप में, और मैं कोई डॉग नहीं हूँ, मैं जो हूँ वुल्फ हूँ। जिन कहता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, दोनों जो है एक तरह ही लगते हैं मुझे। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो कहता है सूसू यहाँ से भाग जाओ। फिर वो भागती थोड़ी है, यहीं पर बैठी जाती है। वो कहती कहता है जो हमारा जिन होता है कि देखो सभी ने अपने अपने पार्टनर अपने जैसे बना रखे हैं, तो तुम भी जाके अपना पार्टनर ढूंढ लो ना, मैं तो इंसान हूँ और इंसान और जानवर की कभी दोस्ती नहीं हो सकती है। यहाँ जो रेनका होती है वो कहती है कि तुम सच नहीं बोल रहे हो। वो बताती है कि लंबे समय पहले जब मैं छोटी थी तो मैं जो हूँ बहुत जंगल में घूम रही थी और वहाँ पर मैं फंस गई थी, बहुत सारे भालू मुझे आकर मार रहे थे। फिर मैंने देखा कि एक जो है इंसानी बचा वहाँ पर आ गया था मुझे बचाने के लिए, और वो जो है यहाँ पर उनसे भिड़ गया था लड़ने के लिए, जितने भी भालू थे। इसीलिए मुझे लगता है कि कोई भी इंसान जो है जानवरों से दोस्ती कर सकता है और इसी तरह हम दोनों जो है फ्रेंडशिप कर सकते हैं। तो यहाँ पर वो कहता है कि नहीं मुझे तुमसे कोई फ्रेंडशिप नहीं करनी है, ना तुम्हारे ग्रुप में ज्वाइन होना है। वो भाग जाती है और ये शाम को लेटा होता है और सोच रहा होता है कि वो लड़का जो है वो कोई और नहीं होता, वो जिन ही होता है, क्योंकि जिन ही इसे बचाने के लिए यहाँ पे आता है। उसे लगता है कि छोटे डॉगी को परेशान कर रहे हैं भालू और वो आता है बचाने के लिए, पर भालू जो है इसके साथ बहुत बुरा करते हैं।
और उसे मारते हैं। तो फिर इसके बाद जो है ये जो है हिरण्यका होती है वो उसको लिकिंग करने लग जाती है, यानी चाटना शुरू कर देती है। इसीलिए जो है इसे बहुत ज़्यादा जानवरों से नफरत है तब से लेकर अभी तक। हम देखते हैं ब्रेक टाइम हो जाता है और आप भी इसका दिमाग जो है बिल्कुल ख़राब हो चुका है। फिर हम देखते हैं तभी यहाँ पर हाइनो आ जाती है और कहती है कि तुम क्या कर रहे हो। और फिर हम देखते हैं कि ये दोनों बाहर पार्क में आ जाते हैं, जहां हाइनो बताती है कि मैंने जो है एक कुकिंग क्लब खोला हुआ है, तुम उसे ज्वाइन कर सकते हो। जो यहाँ जिन होता है वो कहता है कि अच्छा हाँ, तुमने मुझे बताया था कि तुम्हें जो है कुकिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद है, शायद इसीलिए तुम जो हो ये क्लब खोल रही हो और मैं जो हूँ बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मैं भी तुम्हारे क्लब को ज्वाइन करना चाहता हूँ। अब ये दोनों बात करने लग जाते हैं, जिनको लगता है कि ये मेरा पहला प्यार होने वाला है। तभी वो जो है रेनिका यहाँ आ जाती है। यहाँ पर वो हाइनो को कहती है कि अगर तुम्हें ये चाहिए जिन तो तुम्हें मुझसे फाइट करनी पड़ेगी, मैंने तुम्हें बताया था। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो जिन होता है वो गुस्सा हो जाता है। वो कहता है कि मैंने कहा ना मैं तुम्हारे ग्रुप को ज्वाइन नहीं करना चाहता, तो तुम यहाँ से चली जाओ। और तुम्हें समझ में नहीं आया कि मैं जो हूँ यहाँ पर हाइनो से बात कर रहा हूँ और तुम जो हो बीच में टपक गई हो, तुम हमें डिस्टर्ब कर रही हो। ये सुनकर उसे बहुत बुरा लगता है और वो यहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कुकिंग का सामान लेकर ये लोग जा रहे होते हैं। जिन कहता है बहुत ज़्यादा हैवी है, तो यहाँ पर वो कहता है कि नहीं नहीं हैवी नहीं है, ये तो बहुत हल्का है। बड़ा अजीब है ना, सोचता है कि बहुत ज़्यादा हैवी है पर बोलता है कि बहुत ज़्यादा लाइट है। लड़कियों के सामने ऐसा ही बिहेव करते हैं कुछ कुछ लड़के। फिर हम देखते हैं कि सीन चेंज होता है और हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर जो रेनेका होती है वो जो है किसी और के क्लब में ज्वाइन हो जाती है, जहाँ पर वो जो लड़की है वो उससे बहुत ज़्यादा काम करवाती है और वो उसके लिए बहुत ज़्यादा ही मुश्किल होता है। अब यहाँ रहने का जो होती है वो एक वुल्फ होती है, बट वो जो है एक घोड़ा बनने का एक्टिंग करती है और आवाज़ें भी निकालती है। यहाँ पर जो हमारा जिन है वो कहता है कि पता नहीं ये लोग क्या कह रहे हैं, और सभी स्टूडेंट बोलते हैं कि ये जो है एक वुल्फ है और घोड़ा बनने की ट्राई कर रही है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर रेनिका नीचे गिर जाती है। फिर वो जो लड़की होती है वो कहती है कि तुम जो हो इस सामान के लिए पे करोगी और तुम्हें कुछ भी काम करना नहीं आता, तुम लोग जो हो एक डॉग हो और बहुत ज़्यादा ही स्लो हो। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर हाइनो उसे रोक देती है। वो कहती है कि तुम इसके साथ ऐसा बिहेव नहीं कर सकते हो, रेनिका के लिए ये बहुत ज़्यादा भारी है। रेनिका जो है इनो से कहती है कि तुमने जो है मेरी हेल्प करी है, उसके लिए thank you. हम देखते हैं कि वो जो है थोड़ा सा खुश हो जाती है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो लड़की जो है उसे मारने के लिए आगे बढ़ जाती है, बट जिन जो है वहाँ बीच में आ जाता है और उसे पकड़ लेता है। जिन को ऐसा बीच में आता देख दोनों लड़कियाँ जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा चौंक जाती हैं कि वो जो है हेल्प करने के लिए आगे आया है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो कहता है कि तुम जो हो रेणुका के साथ ऐसे बिहेव नहीं कर सकती हो, पता नहीं तुम्हें किसने सिखाया है। वो बहुत ज़्यादा गुस्से में देख रहा होता है, इसीलिए वो लड़की जो है डर जाती है और बातें बनाना स्टार्ट कर देती है। अब ये जो लड़की होती है ये एक्चुअल में एक डोंकी होती है, डोंकी की प्रजाति की, बट ये जो है बनने की कोशिश करती है जेबरा और इसी तरह बिहेव करना शुरू कर देती है। हम देखते हैं कि कुछ लड़कियां जो होती है इसकी बातों से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो जाती हैं और कहती हैं कि तुम जो हो हमारे साथ चल सकते हो।
फिर हम देखते हैं कि वो जो है उन लड़कियों को मालकिन मान लेती है और चली जाती है। बट यहाँ पर जो हमारा जिन है वो कहता है ये जेबरा नहीं डोंकी है। फिर हम देखते हैं कि वो लड़की दो जो है डोंकी को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि नहीं नहीं, मैं जो हूँ एक जेबरा हूँ, कोई डोंकी नहीं हूँ। तुम जो हो सभी को पागल बना रहे हो और तुम झूठे हो। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जिन समझाता है कि वो दोनों जो है इसी की प्रजाति हैं और ये जो है एक डोंकी है। जो जेबरा होता है वो थोड़ा सा जल्दी गुस्सा करता है, इसीलिए वो इंसानों के साथ नहीं रहता। वो लड़की कहती है कि तुम जो हो बिल्कुल झूठ बोल रहे हो, तुम्हारे पास कोई प्रूफ नहीं है, तो तुम जो हो अपना मुंह बंद करके चुपचाप यहाँ से चले जाओ, मैं जो हूँ इन गधों की तरह बिल्कुल भी दिख नहीं सकती हूँ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जिन उसे गोद में उठा लेता है और उसका स्कर्ट उठा के दिखाता है कि ये देखो इसकी पूंछ है जिसके ऊपर इसने जो है कलर किया होता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर सभी लड़कियाँ और सभी जानवर देख के बहुत ज़्यादा ही हंसते हैं और फिर वो जो है यहाँ पर दोनों गधे बहुत ज़्यादा शर्मा जाते हैं और वो जो है लड़की यहाँ से भाग जाती है। वो कहती है कि मैं कभी भी ये एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ कि मैं जो हूँ कोई डोंकी हूँ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो रेणुका है वो भाग जाती है यहाँ से, क्योंकि वो अभी भी किसी के क्लब में नहीं है, यानी किसी के ग्रुप में नहीं। हम देखते हैं कि शाम को वो जो है यहीं पर बैठी होती है स्कूल के पीछे। यहाँ पर हिनो जो है आ जाती है और कहती है कि फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ लिया है। वो यहाँ पर बोलती है रेणुका कि मैं जो हूँ एक बहुत ही प्राउड क्रिएचर हूँ, तो तुम्हें जो है मुझ पे दया दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो हाइनो होती है वो कहती है कि मैं तो तुमसे फ्रेंडशिप करने आई हूँ, तो क्या तुम मेरी फ्रेंड बनोगी? बट हम देखते हैं कि उसके पीछे बहुत सारे भालू आ जाते हैं, जिससे कि वो बहुत तेज़ से चिल्लाती है। उसकी चिल्लाने की आवाज़ जो है जिन सुन लेता है और जल्दी से उसके पास भागने लग जाता है। हम देखते हैं कि जो भालू होते हैं वो कहते हैं कि चलो इन क्यूट क्यूट लड़कियों के साथ थोड़ा बहुत हम लोग खेल लेते हैं, और यहाँ पर वो हाइनो को उठा लेते हैं और उसके साथ खेलना शुरू कर देते हैं। तभी हम देखते हैं कि जिन यहाँ पर आ जाता है और उन्हें कहता है कि हे तुम लोग रुक जाओ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो रेणुका होती है वो जाके भालू के मुंह पे चिपक जाती है और जल्दी से भागने को बोलती है हाइनो को। फिर हम देखते हैं कि हाइनो जो है उसकी बात मानकर यहाँ से भागना स्टार्ट कर देती है और फिर हम देखते हैं कि जो भालू होता है वो सीधा जिन के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाता है। वो कहते हैं कि तुम जो हो इंसान हो और बहुत ज़्यादा वीक हो, बट यहाँ पर इंसान जो है स्प्रे मार देता है उनकी आंखों पे, जिसकी वजह से भालू की आंखों में बहुत ज़्यादा जलन हो जाती है। फिर हम देखते हैं जिन यहाँ पर कहता है रेणुका को कि तुम जो हो एक बिल्कुल डम डॉगी हो। तभी जो है उसकी आवाज़ को वो पहचान लेती है, क्योंकि वही उसे बचाने के लिए आया था और वो उसके पास आ जाती है। वो कहता कहती है कि तुमने मेरी हेल्प करी थी, तुम्हें याद है ना। तभी हम देखते हैं कि पीछे से भालू आ जाता है और एक मुक्का मार देता है और भालू जो होता है इनके पास आ जाता है और आने के बाद कहता है कि तुम लोग जो है बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हो मुझे, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। जिन कहता है कि ये इतनी जल्दी रिकवर कैसे हो गया। तो इंसानों ने बनाया होता है नल, जिससे ये लोग अपना मुंह धो लेते हैं और ये लोग यहाँ पर ठीक हो जाते हैं। अब ये इनके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ जो रेणुका होती है वो गुस्सा हो जाती है इस भालू की हरकत को देखकर।
तो वो जो है उसके ऊपर अटैक करने आती है, बट वो बहुत ज़्यादा साइज़ में छोटी है तो भालू उसे आराम से मार देता है। फिर हम देखते हैं कि ये भालू दोबारा अटैक करना स्टार्ट कर देता है जिनके ऊपर। तभी हम देखते हैं कि इनका टीचर जो ड्रैगन होता है वो यहाँ पर आ जाता है, जो इन्हें खा लेता है और हल्का सा चबाने के बाद इन्हें थूक देता है। फिर ये लोग जो है भालू बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और यहाँ से भाग जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जिन कहता है कि अच्छा तीनों तुम जाकर टीचर को बुलाकर लेके आई थी, तो वो कहती है कि हाँ मैं लेकर आई थी जाकर। जिन जो होता है सिर्फ हाइनो से ही बात कर रहा होता है, इसीलिए यहाँ पर इनका जो है परेशान हो जाती है। वो कहती है आज भी मैं अकेली हूँ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो जिन है उसकी तारीफ करता है, कहता है कि थैंक यू, तुमने मुझे बचा लिया है, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारा ग्रुप ज्वाइन कर सकता हूँ, हम दोनों तुम्हारा ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं। उसके मुंह से वाटरफॉल आने लग, लग जाता है और सीधा वो जो है उसके गोद पे चढ़ जाती है और वो कहती है कि अगर तुम मेरे ग्रुप के अंदर ज्वाइन करना चाहते हो तो वो जो है एक किस दे देती है। और यहाँ पर आपको पता ही है कि डॉग जो है वो चाटने की उसको आदत होती है और ये भी एक डॉग होती है तो ये भी ऐसे करना स्टार्ट कर देती है। बट इनो जो होती है वो थोड़ा शर्मा जाती है, बट इनो को भी ये ऐसा ही करती है क्योंकि इसका जो है वेलकम करने का तरीका यही होता है। और ये एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है। तो आप लोग जो है टारगेट को याद रखना, अगर टारगेट पूरा हो जाता है तो इसका एपिसोड नंबर टू में लेकर आ जाऊंगा, अगर नहीं होता है तो ये यहीं पर स्टॉप हो जाएगा। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।